कर दो कि सात्य को मेरा प्यार भण हमस्कार ज दोस्तों पैसों की कोई लिमिट नहीं होती है है ना मतलब कि जिस वेक्ति के पास में पैसा नहीं आ रहा है तो वो चाहिता है कि उसके पास में पैसा आए लेकिन जिसके पास में आ रहा है तो वो चाहिता है कि उसके पास में और पैसा आए तो दोस्तों धन प्राप्ति के अगर आपको ऐसा लगता है कि वह असर नहीं कर रहे हैं तो यह वाला जो उपाय में आपको बता रहा हूं यह राम बार उपाय है सिर्फ एक बार किसी भी दिन आप करके देख लीजिए इसको बहुत ही खास उपाय है अब लोगों देखा होगा कहीं भी आप जाएंगे फुटपात बगरा में जो मोची बैठे रहते हैं हर विक्ती मोची के पास जाता है अपने जूते चपल से लपाता है तो सबसे ज्यादा जो असर होता है राहू केतू और शनी का सबसे ज्यादा एन परिशानी दूर नहीं होगी जो भी परिशानी है आपके उपर अगर ऐसा लगता है कि नकड़ अत्मा कुर जाएं बहुत ज्यादा है अगर आपके घर में कोई ऐसा है जो गलत संगीती में पड़ा हुआ है या काफी लोग मुझे कमेंट्स कर रहे थे कि उनके हजबन को बात बहुत ही चमतकारिक है और बहुत अच्छा रिजल्ट देता है आपके घर में ऐसा लगता है कि तंत्र मंत्र का कुछ क्या कराया है या फिर ग्रहकलिस बहुत ज्यादा हो रहा है बच्चे पढ़ाई नहीं कर रहे हैं या कोई भी काम करते हैं तो कुछ ने कुछ कि आपको ध्यरान हो जाएगे जनकारी शुरू करने से बहले दोस्तों बता दूं कि जो नियू विजिटर्स अभी मेरे चैनल पर आ रहे हैं और आप लोग यदि इस प्रकार की जनकारी में रुची रखते हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आ शुत डराषारी में उसते के जनकारी को पहुंचाना चाहिए base ट्थ को जरूर पहुंचाए कि वह अगर इस उपाया को करता है तो उसका लग्दाप आपको भी प्राफ्त होगा तो मदद कर रहे हैं थे नो कि किसी की ने मदद करना होता है तो भगवान सौयंच्छल वा समने प्रकट को किसी ना किसी बहाने से जानकारी यह अब यह करिए तो यह जानगारी आप तक तक कहुंची इसका मतलब है भरबन आपकी help कर रहे हैं आपको एक रास्ता दिखा रहे हैं आपकी परिशानी से मुख तो होनी के लिए तो इस वपाय को दोस्तों करिए जरूर एक बार करिए उसका रिजर्ट आप देखिंगे बहुत अच्छा है तो दोस्तों इस प्रयोग को आप किसी भी दिन कर सकते हैं ठीक है आपको करना क्या ह कि दो तीन रंके मदलब कि जूते चप्पल होते हैं अगर अगर आपके पास वह पुराने हैं तो उसको यूज कर लें नहीं तो कम से कम दो आपके पास में दो रंके जूते हैं और यह नहीं है तो नहीं जूते लिया करना है उसको कम से कम साथ आठ दिन 15 तो पहने ताकि आपको जो बैड एनर्जी उसमें आ जाए और यूस करना है इन जूतों को लेकर जाना है आपको किसी मोची के पास में कि मोची के पास में कुछ हैसा काम निकालने जूते में कुछ थोड़ा सा सिलने बगारा का या कुछ हैसा काम निकालने उसमें कि मोची काम को करें थोड़ा से कुछ चीरा बगारा लगा दें कि आप उसको पास में मोची के पास में तो मोची उसमें कुछ काम करें इन जूतों करके वापस आपाएंगे तो आपको पलट के दिखना है सिधर घर वापस आजाएंगे यह प्रयोग दोस्तों सिर्फ एक बार करना है अपको और हो सके एक माचिस सो कुछ वीडी अगर आप दान कर सकते हैं उसे तो वह भी दान कर दीजिए क्योंकि माचिस की तीनी में बारू में दिल बाते हैं पर राहु जिस पर बिगड़ गए दोस्तों उसको अचानक अचानक से बरबाद भी कर देते हैं तो राहु का प्रसन्न होना बहुत ज़रूरी है और इस प्रयोग से दोस्तों आपके राहु के तुशनी तीनों की सांथी हो जाएगी पैसों से संबंदिक करके देखिए और हो सके दोस्तों तो यह प्रयोग आपने कर लिया दो कंबल कि लें संदोरं के अनल होसमें सफेद काला यह किसी मोची को आप दान कर दीजिए हैं रहू बहुत प्रसंद होते हैं दूसरा प्रैयोंग दोस्तों आपको बता regular के दिन में रभी बार के दिन में और शनी एक दिन अगर आपने तीनों दिन यह प्रयोग कर लिया तो दोस्तों से इसका रिजल्ट आप देखेंगे कितना गजब कर रिजल्ट आ रहा है चमकारी रूप से आएगा कोई रेलवे स्टेशन देखें यह इस बात की जानकारी में पिछले वीडियो में दे चुका हूं लेकिन साइद मेरे एकी वीडियो सभी सब्सक्राइबर उन तक नहीं पहुंच पाती है इसलिए फिर से मैं यह जानकारी को दे रहा हूं कि रेलवे स्टेशन देखें वहां पर कोई विकारी हो उसको भोजन करवाएं चार सिक्के लेने दस के भी ले सकते हैं पांच के भी ले सकते हैं लेकिन सिक्के ही लेने हैं भोजन करा करके और उसको चार सिक्के देते हैं उसके बाद में देखिए रहू अपके वोपर कैसे महरवान होते हैं रभी वार के दिन में बुद्ध वार के दिन में और श्चनिवार के दिन में तीर वार यह प्रयोग करनेजिए चमतकार खुद आप आप उसे देखेंगे और जब result अच्छा मिलने लगे तो आप इसको और भी कर सकते हैं जितना ज़्यादा ये करेंगे उतना ज़्यादा राहू अपर महरवान होंगे दोस्तों ये छुटे-छुटे से प्रयोग हैं जो आपके तीनों ग्रहों को कंट्रोल कर देंगे मैं ये नहीं बूर रहा हूँ कि सिर्फ पैसे के सम्मधित परिशानी दूर होगी लेकिन हाँ ये प्रयोग करने के बाद में आपकी हर परिशानी दूर हो जाएगी दोस्तों राहू का काम ही है दंडित करना शनी का काम है न्याय करना लेकिन यह राहु को प्रीवाइगे हैं अचानक अचानक से लिए कुछ नहीं करना प्रियोग करने के बाद में आपको परिवत्तन खुद नजर आने लगेगा आप खुद हारान हो जाएगे और जब रिजल्ट अच्छा आएगा तो आगे आप खुद इस प्रियोग को करते जाएगे पूर इस रद्धा से विश्वास से करके देखें दोस्तों बहुत आपनेरी